दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग प्रश्नावली 3.2 के प्रश्न संख्या 1 के ही दूसरे भाग को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 1 का दूसरा भाग है, 5 पेंसिल तथा 7 कलमों का मूल्य पचास रुपया है, जबकि 7 पेंसिल तथा 5 कलमों का कुल मूल्य छियालीस रुपया है। एक पेंसिल का मूल्य तथा एक कलम का मूल्य ज्ञात कीजिए। हल, माना कि एक पेंसिल का मूल्य एक पेंसिल का मूल्य एक रुपया है और एक कलम का मूल्य का मूल्य बराबर वाई रुपया है। अब प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार देखिए, हमने एक पेंसिल का मूल्य एक रुपया माना है और यहाँ कह रहा है पाँच पेंसिल, तो पाँच पेंसिल का मूल्य क्या हो जाएगा, पाँच में एक्स से गुना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, पाँच एक्स। तो ये हो जाएगा पाँच एक्स। अब कह रहा है तथा सात कलमों का मूल्य, ठीक है, और ये दोनों मिलाकर कितना है, पचास रुपया। तो लिखेंगे सात वाई, क्योंकि एक कलम का मूल्य कितना है, वाई है, तो सात कलम का मूल्य क्या हो जाएगा, सात वाई बराबर ये दोनों मिलाकर है पचास रुपया, ठीक है। इसको समीकरण एक मानेंगे। और कह रहा है सात पेंसिल तथा पाँच कलमों का कुल मूल्य छियालीस रुपया है, यानी सात पेंसिल और पाँच कलम, ठीक है, कितना है, छियालीस रुपया। समीकरण दो। अब इस दोनों समीकरण को हम लोगों को ग्राफीय विधि से हल करना है, तो लिखेंगे समीकरणों के आलेखीय या ग्राफीय हल। तो पहला समीकरण है पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास। तो पाँच एक्स बराबर क्या हो जाएगा, पचास को पहले लिखेंगे और ये प्लस सात वाई है, जब बराबर के इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का सात वाई, इसलिए एक्स बराबर ये हो जाएगा पचास माइनस सात वाई बटा में पाँच। अब हम लोग को इसका मान सारणी बनाना है।
इसमें x लिखेंगे, इसमें y लिखेंगे और y का मान शून्य रखेंगे। तो ये हो जाएगा पचास माइनस सात गुने y की जगह पे क्या रखना है, शून्य रखना है, बटा में पाँच। तो पचास माइनस सात में शून्य से गुना होगा क्या होगा, शून्य बटा पाँच। तो पचास में से शून्य घटेगा तो कितना बचेगा, पचास बटा में पाँच, दस पचे पचास। तो x का मान कितना आया, दस। इसके बाद y का मान रखेंगे पाँच। तो देखिए x बराबर पचास माइनस सात वाई बटा में पाँच, तो पचास माइनस सात गुने y का मान कितना रखे हैं, पाँच बटा में पाँच। तो पचास माइनस सात पचे पैंतीस बटा में पाँच, दस में से पाँच गया पाँच, चार में से तीन गया एक बटा में पाँच, पाँच दिया पंद्रह। ठीक है, तो x का मान कितना आया, तीन। अब समीकरण दो से चलेंगे। समीकरण दो क्या है, देखिए सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस। तो सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस, ठीक है, इस समीकरण दो है। तो यहाँ सात एक्स बराबर क्या हो जाएगा, छियालीस और प्लस पाँच वाई है तो ये हो जाएगा माइनस का पाँच वाई, इसलिए x बराबर छियालीस माइनस पाँच वाई, ठीक है, और बटा में हो जाएगा सात। अब इसका मान सारणी बनाएंगे, इसमें x और इसमें y। यहाँ हमें y का मान रखना है, ठीक है, और y का ऐसा मान रखना है जिसको पाँच से गुना करके छियालीस में से घटाने पर सात से पूरा पूरा कट जाए। ठीक है, अगर हम y का मान शून्य लेते हैं तो क्या हो जाएगा, पाँच शून्य का शून्य और छियालीस में से जब शून्य को घटाएंगे तो बचेगा छियालीस, जो कि सात से नहीं कटेगा। ठीक है, अगर हम y का मान एक लेते हैं तो क्या हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, तो छियालीस में से पाँच घटेगा तो बचेगा इकतालीस, जो कि सात से नहीं कटेगा। ठीक है, इसलिए y का मान लेते हैं हम पाँच, तो छियालीस माइनस पाँच गुने पाँच बटा में सात, तो छियालीस पच पचे पच्चीस बटा में सात, छः में से पाँच गया एक, चार में से दो गया दो बटा में सात, सात तिया इक्कीस। ठीक है, तो y का मान पाँच रखे हैं तो x का मान कितना आया, तीन। अब y का मान बारह रखते हैं तो x बराबर छियालीस माइनस पाँच वाई बटा में सात, तो छियालीस माइनस पाँच गुने y का मान बारह, ठीक है, बटा में सात, तो छियालीस, ठीक है, बारह पंचे साठ बटा में सात। देखिए अब यहाँ प्लस का छियालीस है और माइनस का साठ है। ठीक है, एक दहाई पैंचा लेंगे कितना हो जाएगा दस, दस में छः गया तो चार, ये बचेगा पाँच, पाँच में से चार गया तो एक, यानी माइनस का चौदह, ठीक है। ये है सात, सात दूना चौदह, फाइनल ये कितना आया माइनस का दो, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे माइनस का दो। अब हम लोग क्या करते हैं कि इस दोनों मान सारणी को एक छोटे से पेपर में लिख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि जब मैं ग्राफ पेपर पे इसको दर्शाऊंगा तो बार बार मुझे इस पेपर पे नहीं आना पड़ेगा। ओके, समीकरण पहला का है, इधर x का मान है, इधर y का मान है, ठीक है। ये है दस, ये है शून्य, ये है तीन और ये है पाँच, ठीक है। इसके बाद समीकरण दूसरा का है एक्स वाई, ये तीन और ये पाँच और ये माइनस दो और ये है बारह। ओके, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और सीधा चलते हैं ग्राफ पेपर पर जहां इसको दर्शाना है। देखिए इतना मैंने पहले बना लिया है, इधर का प्लस एक्स है और इस तरफ है माइनस एक्स, ठीक है। इधर है प्लस वाई और नीचे है माइनस वाई, और ये है मूल बिंदु, इसका निर्देशांक जीरो कॉमा जीरो होता है, ठीक है। और ये जो रेंज है हमने दो दो का लिया है। अब जो हमारा मान सारणी था उस मान सारणी को इस पर सेट करेंगे। देखिए x का मान कितना है दस और y का मान क्या है शून्य, तो x का मान दस यहाँ है और y का मान शून्य यहाँ है, ठीक है, यानी कि ए बिंदु हो जाएगा। और इसके आगे है x का मान तीन, y का मान पाँच, तो x का मान दो और चार इसके बीच में कितना है तीन है, और चार और छः के बीच में होगा पाँच, तो इसके ऊपर और इसके इधर ए बिंदु हो जाएगा, ठीक है। इस दोनों बिंदु को मिला देते हैं, इसका नाम भी लिख ही देते हैं दस कॉमा शून्य और ए है तीन कॉमा पाँच, ठीक है। और इसका जो समीकरण है वो है पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास, समीकरण एक। अब दूसरे समीकरण का मान इसमें रखेंगे तो x का मान कितना है तीन, y का मान है पाँच। देखिए x का मान दो और चार इसके बीच में तीन है और y का मान है चार और छः के बीच में है पाँच, तो इधर यानी ए बिंदु है, ठीक है। इसके बाद है x का मान माइनस दो, y का मान बारह, ठीक है। तो x का मान माइनस दो और y का मान है बारह, ठीक है, यहाँ तो बारह के इस तरफ और माइनस दो के ऊपर ए बिंदु हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे कि इस दोनों बिंदु को मिला देंगे, लिख दीजिए माइनस दो कॉमा बारह, ठीक है, और ए कितना है तीन कॉमा पाँच तो है ही। अब क्या करेंगे कि इसका भी नाम दे देते हैं। ये जो समीकरण है ये है सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस, समीकरण दो था, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि ये दोनों रेखा आपस में कहाँ पे कट कर रहा है, ठीक है। तो तीन कॉमा पाँच पे कट कर रहा है, तो x का मान तीन है और y का मान पाँच है, ठीक है। तो x बराबर तीन और y बराबर कितना है पाँच।
तो हमने माना था कि एक पेंसिल का मूल्य एक्स रुपया है और एक कलम का मूल्य कितना है, वाई रुपया है। तो वाई बराबर कितना है, पाँच, ठीक है। तो लिखेंगे एक पेंसिल का मूल्य एक्स बराबर कितना है, तीन रुपया, और एक कलम का मूल्य वाई बराबर है पाँच रुपया, ठीक है। यही मेरा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों ने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।